आप लोग तैयार हैं, वर्ग एक दो दोनों के लिए है, जिनमें से पहला प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर है। मेरी जीवन यात्रा किसकी आत्मकथा है? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की, महावीर प्रसाद द्विवेदी, राहुल सांकृत्यायन या इनमें से कोई नहीं। सभी कमेंट कीजिएगा मेरे प्यारे प्यारे भाइयों के प्यारी प्यारी बहनें, गृहिणी जिनका सपना है टीटी एग्जाम को फतेह करना। जायसवाल सर आप सभी का अभिनंदन स्वागत करते हैं। तो मेरी जीवन जो यात्रा है यह किसकी आत्मकथा है? तो राहुल सांकृत्यायन की। सी ऑप्शन यहाँ पे सही कर लीजिएगा। दूसरा प्रश्न है, देहाती दुनिया के रचनाकार हैं पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी, हजारी प्रसाद द्विवेदी, शिवपूजन सहाय, बलभद्र दीक्षित। पढ़ी इसकी बात करेंगे। तो देहाती दुनिया के रचनाकार कौन है? तो सभी लोग जानते हैं शिवपूजन सहाय। भाषा के जादूगर के रूप में विख्यात हैं। इनकी प्रमुख रचना देहाती दुनिया है, भाषा के जादूगर के नाम से प्रख्यात है। अगला, गेहूं और गुलाब की रचना विधा है, उपन्यास है, कहानी है, नाटक है या कोई नहीं। तो गेहूं और गुलाब की रचना विधा कौन सी कहला जाएगी? यह कहला जाएगी दोस्तों, यह रामवृक्ष बेनीपुरी द्वारा लिखित पुस्तक है, जो कि संस्मरणात्मक रेखा चित्र है, जो कि ऑप्शन में नहीं दिया गया है, इसलिए इनमें से कोई नहीं होगा। और, और भी इनकी रचनाएं हैं रामवृक्ष बेनीपुर की, जैसे लाल तारा, माटी की मूरत, मील के पत्थर, ठीक है, इनकी अन्य रचनाएं। तो गेहूं और गुलाब की विधा आपकी कौन सी हो जाएगी? रामवृक्ष बेनीपुर द्वारा संस्मरणात्मक रेखा चित्र की बात करेंगे। अगला प्रश्न है, आवारा मसीहा किसकी जीवनी पर आधारित उपन्यास है? प्रेमचंद, बंकिम चंद्र चटर्जी, रविन्द्रनाथ ठाकुर या शतरंज? शरत चंद्र की बात करेंगे। आवारा मसीहा किसकी जीवनी पर आधारित एक उपन्यास है? तो सभी लोग जानते हैं हम किसकी बात करेंगे, शरत चंद्र की बात करेंगे। शरत चंद्र की जीवनी को विष्णु प्रभाकर ने लिखा है। प्रेमचंद आधारित जीवनी कलम का सिपाही किसने लिखा है? तो अमृत राय ने लिखा है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, श्रीलाल शुक्ल की रचना कौन सी है? आषाढ़ का एक दिन, कटरा बियारजू, राग दरबारी या आदमी का जहर। श्रीलाल शुक्ल की रचना कौन सी है? राग दरबारी। विश्रामपुर का संत तथा आदमी का जहर श्रीलाल शुक्ल की एक प्रमुख कृतियां हैं।
सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। धर्मयुग पत्रिका के यशस्वी संपादक कौन थे? रघुवीर सहाय, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, राजेंद्र यादव या धर्मवीर भारती? सभी कमेंट कीजिएगा। धर्मयुग पत्रिका के यशस्वी संपादक की बात कर रहे हैं, सभी जानते हैं धर्मवीर भारती। लेकिन दोस्तों इनके प्रकाशित कब ग्रंथों का ठंडा लोहा, कनुप्रिया, सूरज का सातवां घोड़ा, अंधा युग, देशांतर है। इसके साथ प्रमुख पत्रों में धर्मयुग, साप्ताहिक, निकर्ष, आलोचना आदि है। और राजेंद्र यादव ने हंस पत्र का संपादन किया था। अगर प्रश्न आ गया कि हंस पत्र का किसने संपादक किया तो राजेंद्र यादव ने किया था। और धर्मयुग पत्रिका की बात करेंगे तो धर्मवीर भारती। ठीक है, कोई भी डाउट हो बेफिक्र आप लोग कमेंट कर सकते हैं। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद। कमेंट यहाँ पे बरकरार होना चाहिए, प्रत्येक शिक्षक का कमेंट यहाँ पे आना चाहिए, प्रत्येक टीचर का कमेंट यहाँ पे आना चाहिए। दोस्तों कुआनो नदी कविता संग्रह के कवि यहाँ पे पूछा जा रहा है। जी हाँ, कुआनो नदी कविता संग्रह के कवि कौन से हो जाएंगे? त्रिलोचन, भारत भूषण अग्रवाल, अज्ञेय या सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की बात करेंगे। कुआनो नदी कविता संग्रह के कवि पूछा जा रहा है और वह सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। इनकी अन्य भी रचनाएं हैं, काठ की घटिया, बांस का पुल, गर्म हवाएं, जंगल का दर्द, इनकी अन्य रचनाएं हैं सर्वेश्वर दयाल सक्सेना जी की। गली आगे मूर्ति है, इसके लेखक कौन है? सभी बताइए। गली आगे मूर्ति, इसके लेखक है शिव प्रसाद सिंह। यह क्या है आपका? गली आगे मूर्ति है, यह एक आपका उपन्यास है। और अगला प्रश्न देख लेते हैं। एक बूंद सहसा उछली की रचना विधा कौन सी है? एक बूंद सहसा उछली, यह रचना जो विधा कहला जाती है, यात्रा वृत्त की बात करते हैं, ये किसके द्वारा लिखित है? तो अज्ञेय द्वारा यह लिखित है।
इनके अन्य यात्रावत अरे यायावर रहेगा याद, बहता पानी निर्मल है। इनके और भी यात्रावत है, बहता पानी निर्मल। अगला प्रश्न देख लीजिएगा और फीडबैक कर दीजिएगा। हिंदी में शिकार साहित्य के अप्रतिम लेखक कौन है? जगमोहन सिंह, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, श्री राम शर्मा या इनमें से कोई नहीं। हिंदी में शिकार साहित्य के अप्रतिम लेखक पूछा जा रहा है और वह दोस्तों सभी लोग जानते हैं। किसकी बात करेंगे? चंद्रधर शर्मा गुलेरी या श्री राम शर्मा या इनमें से कोई नहीं, जगमोहन सिंह। देखिए चंद्रधर जो शर्मा गुलेरी जी हैं, ये कहानी साहित्य के अप्रतिम लेखक और जगमोहन सिंह प्रसिद्ध एक उपन्यासकार है। जगमोहन सिंह क्या है? एक प्रसिद्ध उपन्यासकार है और इनका प्रमुख उपन्यास श्यामा स्वप्न है। और हिंदी में शिकार साहित्य के अप्रतिम लेखक आपके श्री राम शर्मा जी। भारतेंदु युग और हिंदी भाषा की विकास परंपरा के लेखक कौन है? राम विकास शर्मा जी। ये मार्क्सवादी समीक्षा के शिखर पुरुष हैं। इनकी और भी प्रमुख आलोचनात्मक कृतियां हैं, भारतेंदु हरिश्चंद्र, आस्था और सौंदर्य, भाषा और समाज, निराला की साहित्य साधना। अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं। आत्महत्या के विरुद्ध कविता संकलन के कवि कौन है? सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, धर्मवीर भारती, रघुवीर सहाय या मुक्तिबोध। आत्महत्या के विरुद्ध कविता संकलन के कवि पूछा जा रहा है, यानी रघुवीर सहाय। ये अज्ञेय जी द्वारा संपादित दूसरा सप्तक के प्रमुख कवि हैं। इनकी प्रसिद्ध रचना है सीढ़ियों पर धूप में, हंसो हंसो और जल्दी हंसो तथा लोग भूल गए, इनकी अन्य रचनाएं। रघुवीर सहाय की बात करेंगे। पृथ्वीराज की आंखें शीर्षक नाटक के रचयिता कौन है? पृथ्वीराज की आंखें, हम बात करेंगे रामकुमार वर्मा जी की। विजय पर, रेशमी टाई, दीपदान, रजत रश्मि, इंद्रधनुष, रूप रंग, इनकी अन्य रचनाएं हैं आपकी रामकुमार वर्मा जी की। साथ ही पृथ्वीराज की आंखें भी इनकी शीर्षक नाटक के हैं रामकुमार वर्मा जी। चारु चंद्रलेख के उपन्यासकार कौन है? जी हाँ, चारु चंद्रलेख तो सभी लोग जानते हैं हम किसकी बात करेंगे, चारू चंद्र लेख के उपन्यासकार हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं। बाणभट्ट की आत्मकथा, अनामदास का पोथा, अन्य रचनाएं इनके हैं। निम्नलिखित में से तार सप्तक में कौन कवि शामिल नहीं था? देखिए, तार सप्तक का प्रकाशन अज्ञेय अज्ञेय के संपादकत्व के हुआ था समय, और वह समय था उन्नीस सौ तिरालीस में हुआ था। इसमें प्रभाकर माचवे, नेमीचंद जैन, भारत भूषण अग्रवाल, ये तीनों तार सप्तक में कवि में शामिल थे, लेकिन रामधारी सिंह दिनकर जी आपके शामिल नहीं थे। प्रभाकर माचवे, नेमीचंद जैन, भरत भूषण अग्रवाल प्रथम तार सप्तक के कवि थे। आधा गांव के लेखक कौन है? आधा गांव के लेखक राही मासूम रजा। यह आंचलिक उपन्यास है। राही मासूम राजा की अन्य भी रचनाएं हैं। एक है टोपी शुक्ला, ओस की बूंद, हिम्मत जौनपुरी, दिल एक सादा कागज। दिल एक सादा कागज भी आपके राही मासूम रजा जी की रचना। इंदुमती कहानी के लेखक कौन है? हिंदी की प्रथम कहानी इंदुमती है, जिसे 1909 में सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित हुआ था, जिसके लेखक है किशोरी लाल गोस्वामी जी। निषाद बांसुरी की रचना विधि बताना है। रेखाचित्र, ललित बंध, कहानी या संस्मरण की बात करते हैं। निषाद बांसुरी की रचना विधा पूछा जा रहा है, तो वह हो जाएगा दोस्तों, क्या हो जाएगा? ललित निबंध। प्रमुख ललित निबंधकार कुबेरनाथ के प्रमुख निबंधों में निषाद बांसुरी की रचना विधा की बात करते हैं। इनमें से कौन आंचलिक उपन्यासकार है? जी हाँ, आंचलिक उपन्यासकार पूछा जा रहा है, और जैनेन्द्र कुमार जी इनमें से आपके आंचलिक उपन्यास है, और इनका प्रमुख उपन्यास कौन सा है जैनेन्द्र कुमार जी का? आधा गांव। क्या है? आधा गांव। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की।
कनुप्रिया के लेखक यहाँ पे पूछा जा रहा है, तो कनुप्रिया के लेखक की बात करते हैं धर्मवीर भारती। ठंडा लोहा इनकी अन्य रचना है। सात गीत वर्ष, अंधा युग, धर्मवीर भारती जी की रचना। कौन सा शब्द गंगा का पर्यायवाची नहीं? देखिए जानवी, सुरसी, देवपगा ये गंगा के पर्यायवाची, लेकिन सरिता, तरंगनी, अपगा, तटनी, सरी और तरंगवती ये सभी नदी के पर्यायवाची। तो सरिता नदी का है, अब बाकी ये तीनों गंगा के हैं। ध्वन्यालोक किस तत्व से संबंधित ग्रंथ है? ध्वन्यालोक किस तत्व से संबंधित आपका हो जाता है? तो ये दोस्तों ध्वनि से संबंधित हो जाता है। काव्य के विशिष्ट तत्व के रूप में ध्वनि शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग जो है आनंदवर्धन के ध्वन्यलोक में मिलता है। किसके? आनंदवर्धक के ध्वन्यलोक पर। कनक कनक से कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय कौन सा अलंकार है? काफी बार आपने पढ़ा होगा, बच्चों को पढ़ाया भी होगा। कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय। जहां कोई शब्द एक से अधिक बार प्रयुक्त हो उसके अर्थ में अलग अलग होते हैं, यहाँ यमक अलंकार होता है। अगला प्रश्न देखिएगा, टेढ़े मेढ़े रास्ता के लेखक कौन है? टेढ़े मेढ़े रास्ता के लेखक भगवती चरण वर्मा की बात करते हैं। पाल गोमरा का स्कूटर कहानी के लेखक कौन है? वह दोस्तों हैं उदय प्रकाश। पाल गोमरा के स्कूटर नामक कहानी के लेखक उदय प्रकाश जी। सी ऑप्शन सही कर लेना। नए इलाके में किसकी काव्यकृति है? तो नए इलाके में दोस्तों अरुण कमल, अरुण कमल की रचना हो जाएगी नए इलाका। निम्नलिखित में से कौन सा मार्क्सवादी विचारधारा का आलोचक नहीं? देखिए मार्क्सवादी विचारधारा का आलोचक नामवर सिंह, शिवदान सिंह चौहान और रामविलास शर्मा जी। लेकिन विजय देव नारायण शाही ये मार्क्सवादी विचारधारा के आलोचक नहीं।
Regarding question D option सही हो जाएगा। अगला, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में किस विषय का वर्णन किया गया है? तो सभी जानते हैं हिंदी भाषा के विकास से संबंधित निर्देशों। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द का चयन करिए। पूजनीय, परिपार्श्विक, उज्जवल, ज्योत्सना। वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध बताना। तो यहाँ पे वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध हमारा परिपार्श्विक ऑप्शन सही हो जाए। अगला, स्वार्थ का विलोम कौन सा होता है? तो स्वार्थ का विलोम परमार्थ। स्वार्थ मतलब स्वयं के लिए, परमार्थ मतलब दूसरों के लिए। संस्कृत के चार अध्याय किसकी रचना है? सभी कमेंट कीजिए। संस्कृत के चार अध्याय किसकी रचना है? तो यह दिनकर जी की रचना हो जाती है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। जुलूस उपन्यास के लेखक कौन है? जुलूस उपन्यास के लेखक फणीश्वर नाथ रेणु। देखिए दोस्तों, मोहन राकेश अगर पूछा जाता है इनके अन्य उपन्यासकार हैं, अंधेरे बंद कमरे में, ना आने वाला कल और अंतराल। कमलेश्वर जी की जो उपन्यास है, सुबह दोपहर शाम, काली आंधी, तीसरा आदमी, समुद्र में खोजा हुआ जल। लेकिन जुलूस के उपन्यास फणीश्वर रेणु की बात करेंगे। दुलाई वाली किस की विद, ए, किस विधा की रचना है? दुलाई वाली। तो इस कहानी की लेखिका बंग महिला राजेंद्र बाला घोष। ये कहानी है दुलाई वाली और इसकी लेखिका बंग महिला राजेंद्र बाला घोष जी हैं। इस कहानी का प्रकाशन आपके 1907 में सरस्वती पत्रिका में हुआ था।
कमल नयन में कौन सा समास है? कमल नयन अर्थात बहुब्रीहि समास। देखा जाए तो कर्मधारय समास का उदाहरण है, लेकिन कर्मधारय विकल्प में नहीं दिया गया है, इसलिए आपका बहुव्रीहि होगा। अगर कर्मधारय होता तो कर्मधारय करते, लेकिन ऑप्शन नहीं, इसलिए बहुव्रीहि समास इज द राइट आंसर। ना नौ मन तेल होगा ना राधा नाचेगी, इसका अर्थ क्या होता है? ना नौ मन, यहाँ नाप हो गया, ना नौ मन तेल होगा ना राधा नाचेगी। पहले मन में नापा जाता था, इतने मन, ठीक है, ये एक तौल है एक प्रकार का। तो इसका अर्थ होता है असंभव कार्य। इसका अर्थ क्या हो जाएगा? असंभव कार्य। बकरी नाटक के रचयिता कौन है? मोहन राकेश, उपेंद्र नाथ अश्क, हबीब तनवीर या सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। बकरी नाटक के रचयिता सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। प्रसिद्ध नाटक बकरी एवं कल भात आएगा। बकरी के साथ एक और इनकी प्रसिद्ध नाटक है कल भात आएगा। और मोहन राकेश जी की प्रसिद्ध जो है वह आषाढ़ का एक दिन। क्या हो जाएगा? आषाढ़ का एक दिन। ठीक है, आइए अगला प्रश्न की बात करते हैं। अगले प्रश्न की बात करेंगे और सभी लोग यहाँ पे कमेंट कीजिएगा, प्रत्येक भाई बहन गृहिणी। निम्नलिखित में से कौन सा उपन्यास नागार्जुन का नहीं है? सभी बताइए। देखिए दोस्तों, बलचनमा, रतिनाथ की चाची, वरुण के बेटे, ये तीनों जो है आपके नागार्जुन की। लेकिन परती परिकथा, परती परिकथा, मैला आंचल जुलूस, चौराहे, ये फणीश्वर रेणु के उपन्यास हो जाएंगे। ठीक है, अगला, भूल गलती कविता के कवि कौन है? भूल गलती, नागार्जुन, त्रिलोचन, केदारनाथ अग्रवाल या मुक्तिबोध। भूल गलती कविता के कवि पूछे जा रहे हैं, वह होता मुक्तिबोध। जी हाँ दोस्तों, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला, निम्नलिखित में से लोकोक्ति को चुनना है। अंधे की लकड़ी, नौ दो ग्यारह होना, गले पड़ना, अजल गगरी छलकत जाए। तो आपने कौन सी लोकोक्ति सुनी है? अधजल गगरी छलकत जाए। मुहावरे में अंत में अनिवार्य रूप से ना जरूर जुड़ा होता है, लोकोक्ति में ना नहीं जुड़ा होता। यह अगर मुहावरा दिया गया तो ना जरूर जुड़ा होगा, बल्कि लोकोक्ति में ऐसा नहीं होता। ये बड़ी पहचान है। जैसे नौ दो ग्यारह होना, गले पड़ना, ना दिया गया है ना, ये पहचान है आपकी। किसकी? मुहावरे की। हानि लाभ में कौन सा समास होता है? दोनों पक्ष प्रधान है, दोनों पक्ष बलवान है, तो हानि और लाल में द्वंद्व समास होगा, जो कि ऑप्शन नहीं दिया गया, इसलिए इनमें से कोई नहीं। द्वंद्व का शाब्दिक अर्थ होता है युग्म या जोड़ा या विलोम। दो पद हैं, दोनों पदों की प्रधानता है। बुद्ध का कांटा कहानी के लेखक कौन है? बेचन शर्मा उग्र जी, चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी, प्रेमचंद जी, विशंभर नाथ शर्मा कौशिक जी। बुद्ध का कांटा कहानी के लेखक बताना है। चंद्रधर शर्मा गुलेरी। इनकी अन्य रचनाएं भी हैं। उसने कहा था सुखमय जीवन, उसने कहा था हिंदी की सर्वश्रेष्ठ कहानी है, जो सरस्वती पत्रिका में 1915 ईस्वी में प्रकाशित हुई थी। ब्रज भाषा है कौन सी है? पूर्वी हिंदी, पश्चिमी, बिहारी या पहाड़ी हिंदी? किस हिंदी को ब्रजभाषा कहा जाता है या ब्रजभाषा कौन सी दिशा की हिंदी कहलाती है? तो वह दोस्तों पश्चिमी हिंदी। पश्चिमी हिंदी की प्रमुख बोलियां खड़ी बोली है, ब्रजभाषा है, हरियाणी, कन्नौजी है। और पूर्वी में क्या बोली जाती है? अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी। बिहारी में क्या बोली जाती है? मैथिली, मगही, भोजपुरी। और पहाड़ी बोली गढ़वाली, नेपाली बोलियां आदि आती। अनंत का सही संधि विच्छेद क्या होगा? अनंत, अनंत मतलब अनधन अंत, यह व्यंजन संधि का उदाहरण है। और व्यंजन के साथ स्वर अथवा व्यंजन के मेल से जो रूपांतरण होता है उसे व्यंजन संधि कहते हैं। बी ऑप्शन सही हो जाएगा।
निम्नलिखित उपन्यासों में से प्रेमचंद का अंतिम उपन्यास बताइए। सेवा सदन, प्रेमाश्रम, निर्मला या गोदान। प्रेमचंद की अंतिम उपन्यास बताइए और वह गोदान। प्रेमचंद का प्रथम प्रौढ़ी हिंदी उपन्यास कौन सा है? प्रथम है आपका सेवा सदन, जो कि 1918 में आया था, और अंतिम उपन्यास है गोदान। ठीक है, तो दोनों चीज़ें आपको समझ लेना है। निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य को चयन करना है। राम रोटी खाया है, राम ने रोटी खाया है, राम ने रोटी खाई है, राम रोटी खा लिया है। शुद्ध वाक्य बताना, सभी बताइए। तो राम ने रोटी खाई है, C option is the right answer. अगला प्रश्न है, नेताजी कहिन के लेखक हैं? रविंद्र कलिया जी, रविंद्रनाथ त्यागी जी, श्रीलाल शुक्ल जी, मनोहर श्याम जोशी की बात करेंगे। नेताजी कहिन के लेखक यहाँ पे कौन सा हो जाएगा? तो मनोहर श्याम जोशी की बात करेंगे। जी हाँ, नेताजी कहिन के लेखक मनोहर श्याम जोशी की बात करें। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा छंद दोहा का विपरीत छंद है? रोला, चौपाई, छप्पय या इनमें से कोई नहीं। कौन सा छंद दोहा का विपरीत छंद हो जाता है? देखिए, दोहा का विपरीत छंद क्या होता है? वह होता है सोरठा। दोहा का विपरीत छंद होता है सोरठा, जो कि ऑप्शन में नहीं। दोहे के विषम चरण में यानी पहले और तीसरे में तेरह तेरह और सम यानी दूसरे और चौथे में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती। उसी प्रकार सोरठा में विषम में ग्यारह ग्यारह यानी पहले और तीसरे में ग्यारह और दूसरे चौथे में तेरह तेरह विपरीत होती। तो दोहा में तेरह ग्यारह और सोरठा में ग्यारह तेरह चलता है। ठीक है, निम्नलिखित में से किस लेखक को ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला? सभी बताइए। देखिए दोस्तों, दिनकर को उर्वशी के लिए 1972 ईस्वी में मिला था। नरेश मेहता जी को हिंदी साहित्य में योगदान हेतु ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया।
लेकिन नागार्जुन जी को ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला। According to question C option सही हो जाएगा। बाल्टी कैसा शब्द है? तो बाल्टी एक आपका पुर्तगाल या पुर्तगाली भाषा का शब्द हो जाएगा, अर्थात विदेशज हो जाएगा। सूची दी गई है, दो सूचियां दी गई हैं। पहले में पुस्तक और लेखक दिया गया है। पुस्तक शेखर एक जीवनी, जिसकी अशोक के फूल, क्या भूलूं क्या याद करूं, हजारी प्रसाद द्विवेदी, हरिवंश राय बच्चन और अज्ञेय जी। नीचे ऑप्शन दिए गए। शेखर एक जीवनी जो है अज्ञेय जी की है। अशोक के फूल हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, क्या भूलूं क्या याद करूं हरिवंश राय बच्चन जी। यानी कि जो कूट वाला ऑप्शन दिया गया सी, तीसरा पहला, जिसमें से पहला प्रश्न आज के प्रैक्टिस सेट का कि निम्नलिखित शब्दों में से शुद्ध शब्द का चयन करना है। संन्यास, संन्यास, संन्यास या संन्यास। तो संन्यास में शुद्ध शब्द कौन सा हो जाता है, सभी कमेंट कीजिएगा। तो संन्यास का शुद्ध शब्द हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। कोई भी डाउट हो बेफिक्र आप लोग कमेंट कर सकते हैं। इसके बाद दूसरा प्रश्न है कि चौपाई छंद में मात्राओं की संख्या कितनी होती है? तेरह, ग्यारह, चौबीस या सोलह होती है। जी हाँ दोस्तों, चौपाई छंद में मात्राओं की संख्या कितनी होती है? तो चौपाई छंद जो होता है यह मात्रिक समछंद होता है। पहले चरण तुक और दूसरे चरण तथा तीसरे चरण तुक चौथे चरण से मिलती है। यानी पहले चरण का तुक दूसरे चरण से और तीसरे चरण का तुक चौथे चरण से, और प्रत्येक चरण के अंत में यति होती है और चरण के अंत में जगड़ तगड़ नहीं होता है, यानी कि मात्राओं की संख्या सोलह होती है। ठीक है, चौपाई छंद मात्रिक छंद, इसमें जगड़ और तगड़ जो है अंत में नहीं होना चाहिए, ये आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है।
काला जल का कथानक किस समस्या से संबंधित है? स्त्री उत्पीड़न, दलित समस्या, सांप्रदायिकता या भ्रष्टाचार। तो आप सभी लोग जानते हैं, ज्ञानी सर्वविख्याता लोग हैं, भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, कि काला जल का जो कथानक है ये जिस समस्या से संबंधित हो जाता है, यह काला जल नामक उपन्यास के लेखक सानी है, जो कि एक सांप्रदायिकता से संबंधित हो जाता है। अगला प्रश्न है, मगध कविता संग्रह के रचयिता कौन है? अशोक वाजपेयी जी, श्रीकांत वर्मा, रघुवीर सहाय जी, मोहन राकेश जी। सभी कमेंट कीजिएगा। मगध कविता संग्रह के रचयिता पूछा जा रहा है और सभी लोग जानते हैं श्रीकांत वर्मा जी। मगध कविता संग्रह के रचयिता श्रीकांत वर्मा जी। अगला है, निम्नलिखित में से किस कृति के लेखक रामविलास शर्मा जी हैं? हिंदी के विकास में अपभ्रंश का योगदान, दूसरी परंपरा की खोज, छायावाद या भाषा और समाज की बात कर रहे हैं। तो इनमें से किस कृति के लेखक रामविलास शर्मा जी हैं? तो वह भाषा और समाज की बात करें। अगला प्रश्न देख लेते हैं। सभी कमेंट कीजिएगा मेरे प्यारे प्यारे भाइयों के प्यारी प्यारी बहनें गृहिणी जिनका सपना है टीटी एग्जाम को फतेह करना। जायसवाल सर आप सभी का अभिनंदन और स्वागत करते हैं। दोस्तों, कविता के लिए खड़ी बोली के पक्ष में आंदोलन की शुरुआत किसने की? प्रेमघन, भारतेंदु, जगन्नाथ दास रत्नाकर, अयोध्या प्रसाद खत्री की बात कर रहे हैं। कविता के लिए खड़ी बोली के पक्ष में आंदोलन की शुरुआत किसने की? हम बात करेंगे अयोध्या प्रसाद खत्री की बात करेंगे। D option is the right answer. किसी भी प्रश्न पर डाउट है बेफिक्र आप लोग कमेंट कर सकते हैं, फीडबैक कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, ब्राह्मण के संपादक थे बाल मुकुंद गुप्त, किशोरीलाल गोस्वामी, बालकृष्ण भट्ट या प्रताप नारायण मिश्र की बात कर रहे हैं। ब्राह्मण के संपादक पूछा जा रहा है और प्रताप नारायण मिश्र की बात करेंगे। इस मासिक पत्र का प्रकाशन कानपुर में होता था। बालकृष्ण भट्ट के संपादन में हिंदी प्रदीप से प्रकाशित होता था। किससे होता था? हिंदी प्रदीप, नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, कचहरियों में हिंदी प्रदेश आंदोलन का मुख्य पत्र किस पत्र को कहा जाता है? तो कचहरियों में हिंदी प्रदेश के आंदोलन का मुख्य पत्र जो होता है किसे कहा जाता है? तो कचहरियों में हिंदी प्रदेश आंदोलन का मुख्य पत्र भारत मित्र था। क्या था दोस्तों? भारत मित्र, जो कि ऑप्शन में नहीं है, इसलिए इनमें से कोई नहीं, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और इसके संपादक बाल, बाल मुकुंद जी थे, भारत मित्र के।
भारतेंदु युग की केंद्रीय विधा कौन सी है? उपन्यास, कहानी, इनमें से कोई नहीं है, नाटक। तो आप सभी लोग लगभग जानते हैं भारतेंदु युग की केंद्रीय विधा कौन सी कहलाती है, और वह कहलाती है नाटक। C option is the right answer. अगला प्रश्न है, भारतेंदु युग की केंद्रीय विधा तो नाटक है, सभी लोग जानते हैं। लेकिन भारतेंदु युग ने अपना बलिया वाला ऐतिहासिक व्याख्यान कब दिया था? 1880 ईस्वी में, 1874 में, 82 में या 1884 ईस्वी में? जी हाँ दोस्तों, भारतेंदु ने अपना बलिया वाला ऐतिहासिक व्याख्यान दिया था। कब दिया था? 1884 ईस्वी में, अर्थात संवत 1941 में दिया था। नासिकेतोपाख्यान के लेखक हैं, तो नासिकेतोपाख्यान के लेखक कौन कहला जाते हैं? सदल मिश्र जी। सदल मिश्र आरा बिहार के निवासी थे। इन्होंने 1960 में नासिकेतोपाख्यान की रचना की, जिसमें चंद्रवती की कथा थी। और लल, लल्लू लाल की अगर बात करते हैं, इन्होंने प्रेम सागर और इंशाअल्लाह खां की बात करें तो रानी केतकी की कहानी की रचनाकार कहला जाते हैं। ठीक है, रानी केतकी की कहानी इंशाअल्लाह, प्रेम सागर की बात होती तो लल्लू लाल, और नासिकेतोपाख्यान की बात हो जाती है तो सदल, सदल मिश्र की बात की जाती। आनंद कादम्बनी के संपादक थे प्रेमघन, भारतेंदु, श्रीनिवास दास या इनमें से कोई नहीं। आनंद कादम्बनी के संस्थापक पूछा जा रहा है। आनंद कादम्बनी के एक मासिक पत्र था जिसका प्रकाशन मिर्जापुर से होता था और इनके संपादक प्रेमघन की बात करते हैं। अगला प्रश्न है, नूतन ब्रह्मचारी कृति के लेखक हैं। जी हाँ दोस्तों, नूतन ब्रह्मचारी कृति के लेखक पूछा जा रहा है, सभी कमेंट कीजिएगा। तो बालकृष्ण भट्ट की बात करते हैं। बालकृष्ण भट्ट ने नूतन ब्रह्मचारी के अलावा सौ अजान एक सुजान, आपने सुना होगा, सौ अजान और एक सुजान नामक उपन्यास भी आपके नूतन ब्रह्मचारी आपके बालकृष्ण भट्ट के द्वारा लिखा गया है।
और श्रीनिवास दास की अगर बात करें तो इन्होंने परीक्षा गुरु लिखा है। बाल मुकुंद गुप्त की बात करें तो कामनी, और किशोरी लाल गोस्वामी की बात करें तो लव लव गलता, ये सारे प्रसिद्ध उपन्यासकार हैं। संयोगिता स्वयंवर है। संयोगिता स्वयंवर क्या है दोस्तों? तो ये एक नाटक है, लाल श्रीनिवास दास जी द्वारा एक लिखित नाटक है संयोगिता स्वयंवर। अगला प्रश्न है, परीक्षा गुरु उपन्यास के लेखक कौन है? तो अभी हमने आपको बताया परीक्षा गुरु के बारे में, लाला श्रीनिवास दास जी। हिंदी के सर्वप्रथम मौलिक उपन्यासकार लाला श्रीनिवास दास जी हैं, जिसकी कृति परीक्षा गुरु सर्वप्रथम मौलिक उपन्यास के रूप में प्रकट हुआ। अगला प्रश्न है, शकुंतला शकुंतला नाटक का खड़ी बोली गद्य में अनुवाद किसने किया? राजा शिवप्रसाद सितारे हिंद, राजा लक्ष्मण सिंह, भारतेंदु हरिश्चंद्र, गिरधर दास जी। शकुंतला नाटक का खड़ी बोली गद्य में अनुवाद जिसने किया था, राजा लक्ष्मण सिंह की बात करते हैं। राजा लक्ष्मण सिंह ने कालिदास के रघुवंशम एवं मेघदूत का भी हिंदी में अनुवाद किया है और ये प्रजा हितैषी नामक एक पत्र भी निकालते थे राजा लक्ष्मण सिंह जी। इनकी जैसी विशुद्ध सरस एवं शक्तिशालिनी ब्रजभाषा लिखने में और कोई कवि समर्थ नहीं हुआ। आचार्य शुक्ल ने किस कवि के बारे में टिप्पणी की थी? और वह दोस्तों घनानंद। घनानंद रिक्त मुक्त धारा के श्रृंगारी कवि हैं। ये दिल्ली के बादशाह मोहम्मद शाह के यहाँ मीर मुंशी थे और सुजान नामक वेश्या से प्रेम करते थे। इन्होंने सुजान सागर, विरह लीला, लोकसार और कृपाकांड नामक ग्रंथों की रचना की। घनानंद की बात करते हैं। नित प्रति पुनई रह आनन ओप उजास में अलंकार कौन सा हो जाता है? तो समझ लीजिएगा पहले, नित प्रति पुनयु रहे आनन ओप उजास, इसमें अलंकार पूछा गया है और इसमें आपका उपमा अलंकार हो जाता है। B option is the right answer. कई चिंतन एवं कला धाराओं का योगदान मिलता है। कृष्ण भक्ति धारा में, प्रेम मार्गी धारा में, भारतेंदु युगीन धारा में या रीति काव्य धारा में मिलता है। तो कई चिंतन एवं कला धाराओं का योगदान किसमें मिलता है? तो वह दोस्तों कृष्ण भक्ति धारा में मिलता है। फर्स्ट ऑप्शन इधर राइट आंसर।
अगला है जाति विलास के रचयिता कौन है? तो जाति विलास के रचयिता सभी लोग जानते हैं देव। अगला ध्रुव चरित्र के रचयिता कौन है? तो ध्रुव चरित्र के रचयिता आपके नरोत्तम दास जी कहला जाते हैं। स्वच्छंदतावाद की विशेषता कौन सी नहीं कहलाती है? तो स्वच्छंदतावाद की विशेषता जो कहलाती है वह प्रकृति पर्यवेक्षण कहलाती है, प्रेम चित्रण कहलाता है, कथा गीत प्रयोग कहलाता है। लेकिन ब्रज भाषा में रचना यह स्वच्छंदतावाद की विशेषता नहीं कहलाती। इसलिए according to question D option is the right answer. अगला प्रश्न है अधर कथानक अर्ध कथानक है, ये क्या है दोस्तों? अर्ध जो कथानक है क्या जीवनी है, आत्मकथा है, रिपोर्ताज है या संस्मरण कहला जाता है? तो आप सभी लोग जानते हैं, ज्ञानी सर्वव्याख्याता लोग हैं, भावी अध्यापक अध्यापिकाएं। जब आपकी नियुक्त होगी, आप लोग अध्यापक अध्यापिका बनेंगे, बच्चों को पढ़ाएंगे, वो दिन वो समय याद कीजिएगा और मेहनत में लगातार अपने प्रिपरेशन को बेहतर करने के साथ जो तैयारी है वो जोरदार होनी चाहिए। तो अर्ध कथानक की बात कर रहे हैं तो ये एक आत्मकथा है। बनारसी दास जैन जी द्वारा यह लिखित अर्ध कथानक हिंदी की पहली आत्मकथा है। अगला प्रश्न देखिएगा, सूची दी गई है। सूची पहले में शब्द और दूसरे में अर्थ दिया गया है और इनको मिलान करना है। देखिए सभी लोग जानते हैं कि जलज का जो पर्यायवाची शब्द है कमल होता है, अरविंद, राजीव, सरोज, पंकज, अंबुज, जलजात, नलिन होता है। और जो जलद के पर्यायवाची होते हैं बादल, मेघ, घन, जलधर, और आपके जलधि के जो पर्यायवाची कहला जाते हैं समुद्र हो गया, सिंधु, अर्णव, रत्नाकर, नदीस, ये प्रमुख रूप से कहलाते हैं। तो जलज यानी कमल, जलद यानी बादल, जलद यानी समुद्र। ठीक है, चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। दोस्तों किस रचना को छंदों का अजायब घर कहा जा सकता है? जी हाँ, छंदों का अजायब घर किस रचना को कहा जाता है? रामचरितमानस, चंद छंद वर्णन की महिमा, रामचंद्रिका या पृथ्वीराज रासो। आप सभी लोग जानते हैं छंदों का अजायब घर किसे कहा जाता है, और वह दोस्तों रामचंद्रिका। रीतिकाल के प्रमुख कवि केशवदास ने इस ग्रंथ की रचना की थी और इनकी अन्य प्रमुख रचना है रसक प्रिया, कवि प्रिया, रतन बावनी, ठीक है, विज्ञान गीता, ये सारे संबंध। और रामचरितमानस की रचना सभी लोग जानते हैं तुलसीदास जी द्वारा की गई। ये चंद छंद बरन की महिमा लेखक गंग कवि तथा पृथ्वीराज रासो के रचयिता चंदबरदाई की बात करते हैं, ठीक है, पृथ्वीराज की चंदबरदाई। और छंद, चंद छंद बरन की महिमा की अगर बात करते हैं तो गंग कवि की बात करेंगे। कौन से लेखक? गंग कवि। अगला प्रश्न है, बहुत ही बेहतरीन इंटरेस्टेड प्रश्न है, ध्यानपूर्वक कमेंट कीजिएगा, फीडबैक कीजिएगा कि कृष्ण गीतावली नामक काव्य कृति के रचयिता हैं। जी हाँ दोस्तों, कृष्ण गीतावली नामक काव्य कृति के रचयिता कौन है? और आप सभी लोग जानते हैं, फटाफट कमेंट कीजिए। जी हाँ दोस्तों, हम बात करेंगे तुलसीदास जी। तुलसीदास की प्रमुख रचना रामचरितमानस, पार्वती मंगल, जानकी मंगल, वैराग संदीपनी, कवितावली, दोहावली, गीतावली, विनय पत्रिका है। और मीराबाई की अगर बात करते हैं तो मीराबाई की नरसी जी का मायरा, राग गोविंद, राग सोरठा, गीत गोविंद, ठीक है। और कबीरदास की रचना की अगर बात करते हैं तो बीजक इनकी प्रमुख है। और सूर की सूरसागर, साहित्य लहरी और सूर सारावली, ठीक है। तो चारों ऑप्शनों को हमने रचयिता जान लिया अच्छे तरीके से। किसी भी ऑप्शन को पूछा जाए आपसे अवश्य बनना चाहिए। दोस्तों निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द की पहचान करना है। घास, आय, नहर और व्यय, इनमें से पुल्लिंग शब्द की पहचान कीजिए और कमेंट बॉक्स में आंसर कीजिए। पुल्लिंग शब्द मतलब व्यय की बात करेंगे और बाकी घास, आय, नहर ये तीनों स्त्रीलिंग में आ जाएंगे। घास, आय, नहर ये तीनों स्त्रीलिंग में और व्यय केवल आपका पुल्लिंग में आ जाएगा। जगत सजपाई सार कविता के रचयिता कौन? जी हाँ दोस्तों, जगत सजपाई सार इस कविता के रचयिता कौन? और इस कविता के रचयिता श्रीधर पाठक जी। इसके बाद अगला प्रश्न है कि मध्यकालीन बोधा का स्वरूप के लेखक कौन है? रामचंद्र शुक्ल जी, राहुल सांकृत्यायन जी, नामवर सिंह जी, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। मध्यकालीन बोधा का स्वरूप के लेखक बताना, तो हम बात करेंगे हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की। इनकी अन्य भी रचना है हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य का आदिकाल, सूर साहित्य, ठीक है, तो मध्यकालीन बोधा का स्वरूप हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की बात करेंगे। कृति और लेखक दिए गए हैं और आपको ऑप्शन बताना है कौन सी कृति किसकी है और किसके लेखक। देखिए दोस्तों, दस कुमार चरित, नौषधीय चरित, उत्तर रामचरित दिया गया है। तो दस कुमार चरित के लेखक की अगर बात करते हैं तो दंडी जी हैं इनके। नैषधीय रचित की अगर बात करते हैं तो श्री हर्ष जी हैं लेखक। और उत्तर रामचरित सभी लोग जानते हैं, भवभूत की बात करते हैं। ये सात अंकों में विभक्त है भवभूत जो है आपका। अगला प्रश्न है, सीख लीनो मीन मृग खंजन कमल नयन, सीख लीनो जस और प्रताप को कहानी है। ये पंक्ति किस कवि की है? सीख लीनो मीन मृग खंजन कमल नयन, सीख लीनो जस और प्रताप को कहानी है। इस पंक्तियां में किस कवि की यह पंक्तियां ली गई? ये ठाकुर की हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, इस पंक्ति की रचना रीति मुक्ति धारा के कवि ठाकुर की है। कौन सी है? रीति मुक्ति धारा के कवि ठाकुर। दोस्तों, भक्ति के स्रोत को दक्षिण से उत्तर भारत में प्रसारित होने के सिद्धांत का समर्थन करने वाले विद्वान कौन से हैं? ग्रियर्सन, हजारी प्रसाद द्विवेदी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, जयशंकर प्रसाद। भक्ति के स्रोत को दक्षिण से उत्तर भारत में प्रसारित होने के सिद्धांत का समर्थन करने वाले विद्वान बात करना है, और वह दोस्तों आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बीसल देव रासो ने किस शैली का प्रयोग किया है? श्रृंगारिक शैली, आख्यान शैली, प्रबंध शैली या गेय शैली? तो सभी लोग जानते हैं बीसल देव रासो ने जिस शैली का प्रयोग किया था वह शैली है गेय शैली। जी हाँ दोस्तों, बीसल देव रासो श्रृंगार रस प्रधान ग्रंथ है। यह मुक्तक परंपरा का प्रतिनिधित्व काव्य है। आदिकाल के गेय साहित्य में इसकी चर्चा महत्वपूर्ण रूप से की जाती है और यह प्रेमाख्यान का परंपरा की कोटि के अंतर्गत आता है। फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? अठारह सौ ईस्वी में, अठारह सौ, अठारह सौ दो, सत्रह सौ अंठानवे। मिसप्रिंट हुआ है, दोनों ऑप्शन सेम दे दिए गए हैं। तो फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किस वर्ष में की गई थी?
ये दोस्तों सन 1800 ईस्वी में की गई थी। कहाँ पे? कोलकाता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की गई। इस कॉलेज में भारतीय भाषाओं के प्रोफेसर के रूप में कौन थे? जॉन गिल क्राइस्ट की नियुक्ति की गई थी। इन्होंने हिंदी के शिक्षण के लिए दो पंडितों लल्लू लाल और सदल मिश्र की नियुक्ति की थी। अगला प्रश्न देखिएगा, राहुल जी ने हिंदी भाषा का प्रथम कवि किसे स्वीकार किया? पुष्पदंत, हेमचंद्र, विद्यापति या सरहपा को? सभी बताइएगा। राहुल जी ने हिंदी भाषा का प्रथम कवि किसे स्वीकार किया है? तो हम बात करेंगे सरहपा को। जी हाँ, राहुल जी के अलावा नागेंद्र भी यानी सरहपाद को हिंदी भाषा का प्रथम कवि मानते थे, जबकि हिंदी की प्रथम रचना देवसेनकृत श्रावकाचार को माना जाता है। तो सी ऑप्शन इधर राइट आंसर। अगला प्रश्न है, भिखारी दास की रचना कौन सी है? काव्य निर्णय, काव्य सिंधु, रस विवेक या चिंतामणि? जी हाँ दोस्तों, भिखारी दास की रचना बताइए। देखिए, भिखारी दास की रचना काव्य निर्णय, श्रृंगार निर्णय, छंद प्रकाश, छंद वर्णम। और चिंतामणि अगर रचना की बात करते हैं तो यह रामचंद्र शुक्ल की रचना है चिंतामणि। नैन नचाई कहे मुस्काई, लला फिर आइयो खेलन होरी। ये पंक्ति किसकी है? बिहारी जी की, मतिराम की, पद्माकर की, या इनमें से कोई नहीं? तो नैन नचाई कहियो मुस्काई, लाल फिर आइयो खेलन होरी। दोस्तों पद्माकर जी की यह पंक्ति है। इनकी अन्य पंक्तियां रचनाएं हैं जगत विनोद, पद्माभरण, गंगालहरी, प्रबोध पचासा, कली पच्चीसी। ठीक है, अगले प्रश्न की बात करते हैं। हिंदी साहित्य के प्रथम काल को आदिकाल नाम किसने दिया? रामचंद्र शुक्ल ने, हजारी प्रसाद द्विवेदी, राहुल सांकृत्यायन, वासुदेव शरण अग्रवाल की बात करते हैं। हिंदी साहित्य के प्रथम काल को आदिकाल नाम किसने दिया? सभी जानते हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी की बात करते हैं, जबकि रामचंद्र शुक्ल ने इसे वीर गाथा काल की संज्ञा दी। प्रश्न आ गया कि वीर गाथा काल की संज्ञा किसने दी? तो रामचंद्र शुक्ल ने दी थी, लेकिन आदिकाल का नाम हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने दिया। अगला प्रश्न देखिएगा दोस्तों, भाषा योगावशिष्ट के लेखक कौन है? रामप्रसाद बिस्मिल, रमाशंकर वाजपेयी, रामप्रसाद निरंजनी या इनमें से कोई नहीं? भाषा योग वशिष्ठ के लेखक पूछा जा रहा है, तो भाषा योग वशिष्ठ के लेखक कहला जाते हैं राम प्रसाद निरंजनी।
ये दोस्तों सन 1741 ईस्वी में राम प्रसाद निरंजनी ने भाषा योग विशिष्ट की रचना की। इसमें खड़ी बोली गद्य का परिमार्जित रूप से देखने को मिलता है। अगला प्रश्न है, नहुस नाटक के नाटककार कौन कहला जाते हैं? जी हाँ, नहुस नाटक सभी लोग जानते हैं, हम किसकी बात करेंगे? सीताराम दास। नहुस नाटक के रचनाकार सीताराम दास की बात करते हैं। हिंदी शब्दानुशासन के लेखक कौन है? कामता प्रसाद गुरु, किशोरीदास वाजपेयी जी, श्याम सुंदर दास जी, रामचंद्र वर्मा जी। सभी कमेंट कीजिए। हिंदी शब्दानुशासक के लेखक पूछा जा रहा है। दोस्तों हम बात करें किशोरीदास वाजपेयी जी। जबकि शब्दानुशासन के लेखक कौन है? अगर शब्दानुशासन आता है तो शब्दानुशासन के लेखक आपके हेमचंद जी हैं। कौन है सभी लोग बताइए? हेमचंद जी। और हिंदी शब्दानुशासन के किशोरीदास वाजपेयी जी। अगला प्रश्न है, छीत स्वामी किस धारा के कवि हैं? तो जो चीत स्वामी है आपके अष्टछाप धारा के कवि कहला जाते हैं। अष्टछाप की स्थापना 1565 ईस्वी में गोस्वामी विट्ठल द्वारा की गई थी। बरवै नायिका भेद के रचनाकार कौन है? तो रहीम जी कहला जाते हैं। उन्होंने अवधी भाषा में की है और इसकी प्रेरणा तुलसीदास ने भी बरवे रामायण की रचना अवधी भाग में भी की है। बिहारी ने बिहारी सतसई की रचना की, केशवदास ने कवि प्रिया की, रसिक प्रिया रामचंद्रिका और भिखारी दास ने काव्य निर्णय की रचना की। विनय पत्रिका की भाषा पूछा जा रहा है। तुलसीदास द्वारा लिखित पत्रिका जो विनय पत्रिका है और इसकी जो भाषा सभी लोग जानते हैं ब्रजभाषा है। तुलसीदास की अन्य रचना कवितावली, दोहावली, गीतावली, कृष्णा गीतावली सारे ब्रजभाषा में। जबकि रामचरितमानस जो हो गया, जानकी मंगल, बरवै रामायण, ये सब अवधी भाषा में। लेकिन जो हमने बात किया कि विनय पत्रिका, कवितावली, दोहावली, गीतावली, कृष्ण गीतावली, ये सारे ब्रजभाषा के।
दोस्तों भक्ति काल के किस कवि ने संस्कृत को छोड़कर भी संस्कृत के शास्त्रीय परंपरा का निर्वहन किया? जी हाँ, भक्ति काल के ये कवि हैं और इन्होंने संस्कृत को छोड़कर भी संस्कृत के शास्त्रीय परंपरा का निर्वहन किया। और ये दोस्तों तुलसीदास जी। भक्ति काल के राम भक्ति काव्यधारा के श्रेष्ठ कवि तुलसीदास ने संस्कृत को छोड़कर संस्कृत की शास्त्रीय परंपरा का निर्वहन किया। इनके द्वारा रचित महाकाव्य रामचरितमानस, इसके सात कांड हैं और इसकी भाषा अवधी है। रीतिकाल की रीत सिद्ध काव्यधारा के कवि कौन है? जी हाँ, रीतिकाल की रीत सिद्ध काव्यधारा के जो कवि कहलाते हैं वह बिहारी है। अगला प्रश्न देखिएगा, रामचंद्र वर्मा पर किसके लिए प्रसिद्ध हैं? कवि रूप में, आलोचक के, भाषाविद के या केशकार के रूप में प्रसिद्ध है? तो आप सभी लोग जानते हैं रामचंद्र वर्मा जी हैं केशकार के रूप में प्रसिद्ध। D option is the right answer. अगला प्रश्न है, रहीम कृत मदनाष्टक की भाषा है खड़ी बोली, अवधी, राजस्थानी या ब्रज भाषा? जी हाँ, रहीम कृत मदनाष्टक की भाषा पूछा जा रहा है। रहीम अकबर के दरबारी नवरत्नों में से एक थे। इन्होंने अवधी, ब्रज एवं खड़ी बोली की रचनाएं की हैं। रहीम सस्सई बरवै नायिका, रहीम दोहावली, रास पंचध्यायी है। लेकिन रहीम कृत मदनाष्टक की जो भाषा है वह आपकी खड़ी बोली। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा, ध्रुपद गायन का संबंध किस भाषा से है? ब्रज भाषा, अवधी, खड़ी बोली या राजस्थानी भाषा से? जी हाँ दोस्तों, ध्रुपद गायन का संबंध पूछा जा रहा है। तो ध्रुपद गायन का जो संबंध हो जाता है वह ब्रज भाषा से हो जाता है। सर्वप्रथम गोपाल नायक ने राग भीम पलासी को सूल ताल में निबद्ध करके गाया था, लेकिन इसे जो है विशिष्ट पद रचना और गेय शैली को ढालने वाले जो श्रेय जाता है वह ग्वालियर के नरेश मानसिंह तोमर को प्राप्त होता है। और इस प्रैक्टिस सेट का पचासवां प्रश्न है कि भक्ति काल में गृहस्थ जीवन जैसा सुंदर चित्रण सूरदास में मिलता है, वैसा ही आधुनिक काल के किस कवि में यह मिलता है? जी हाँ दोस्तों, इंटरेस्टेड प्रश्न है। भक्ति काल के गृहस्थ जीवन का जैसा सुंदर चित्रण सूरदास में मिलता है, वैसा ही आधुनिक काल के कवि किस कवि में यह मिलता है?
और वह कवि है दोस्तों मैथिली शरण गुप्त। जी हाँ दोस्तों, भक्ति काल में गृहस्थ जीवन का जैसा सुंदर चित्रण सूरदास के काव्य में मिलता है, वैसा ही गृहस्थ जीवन का सुंदर चित्रण आधुनिक काल के कवि मैथिली शरण।